तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel science bunkers पर। दोस्तों कल बहुत सारे मेरे दोस्तों का exam है और मुझे पता है आप लोग बहुत नर्वस हो गए, ठीक है, सबकी यही हालत होती है। कुछ तो ये भी सोच रहे होंगे कि काश गर्ल्स का पहले हो जाता, हमारा बाद में होता। बट दोस्तों it's okay. देखिए ये चीज़ें ऐसी नहीं है जिसमें आप एक दिन की तैयारी में कुछ पहाड़ खोद लेंगे, ऐसा कुछ नहीं हो सकता। बट हाँ ये होता है कि आपने जो अब तक रेगुलर पढ़ाई की है, ठीक है, वही क्वेश्चंस वहाँ अपीयर होंगे और वो दो घंटे आपका जो ब्रेन है वो कैसा काम करता है, कैसा फीडबैक आपको देता है, आपको कितनी चीज़ें याद रहती हैं, उस पर exam आपका क्वालिफाई होना डिपेंड करता है दोस्तों। तो परेशान होने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। एक बार मैं फिर से यही कहूँगा, आप लोग अपना दिमाग शांत रखिए, नींद प्रॉपर लेकर के जाइएगा, ठीक, हल्का नाश्ता करके ज़रूर जाइएगा और बाकी ऊपर वाले के हाथ में छोड़ दीजिए। आप अपने हिसाब से बस केवल मेहनत कर सकते हैं, रिज़ल्ट आपके हाथ में नहीं है दोस्तों, है ना। रिज़ल्ट तो जब जिसका आना होगा जैसा वो आएगा, आप अपनी मेहनत कर सकते हैं बस, है ना। तो आप लोग कह रहे थे मुझसे कि सर फ़िज़िक्स के कुछ बता दीजिए। आपकी शांति के लिए, संतुष्टि के लिए मैं फ़िज़िक्स के कुछ बता देता हूँ। और इलेवन ट्वेल्थ की फ़िज़िक्स आपको छूने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। आप बस एक काम करें, आप नाइन टेंथ की फ़िज़िक्स देख करके जाएं, ठीक है, न्यूमेरिकल पोर्शन जितना नाइन टेंथ की फ़िज़िक्स के क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है, वो सॉल्व करके आ जाएं, आपका इजीली सिलेक्शन हो जाएगा दोस्तों, है ना। आप लोगों को इलेवन ट्वेल्थ की फ़िज़िक्स की टेंशन देने की ज़रूरत नहीं है। देखो नाइन्थ क्लास में दोस्तों मोशन, ठीक है, यहाँ चैप्टर एट्थ मोशन है, force and laws of motion, gravitation, work energy and sound, ये पांच चैप्टर टिपिकली physics के हैं दोस्तों, है ना। आप केमिस्ट्री के मैं बता चुका हूँ, मुझसे Biology के देखो मत ही पूछो तो ठीक है, Biology में आपको पूरी रिवाइज़ करा चुका हूँ। अगर अब भी आपको कोई डाउट है मेरे प्रीवियस वीडियोस देख लीजिए, हर टॉपिक के वीडियो, टिश्यू बना रखा है, फंडा ये सेल बना रखा है, ठीक है, डाइवर्सिटी के भी एमसीक्यू कराए हुए हैं। वाई do be फॉलिल में से क्या दोस्तों ध्यान रखना है, कौन सी बीमारी कौन से बैक्टीरिया कौन से वायरस से होती है, ठीक है, ये सारी चीज़ें, उनके पैथोजेंस और बीमारियां वो याद रखेंगे बस, ठीक। चलिए एट नाइन टेन, अब मोशन स्टार्ट करते हैं चैप्टर, है ना। मोशन में देखते हैं क्या पढ़ना है। ये है दोस्तों चैप्टर मोशन, है ना। तो बेसिक बेसिक क्वेश्चंस है, ठीक है, ये तो आप कर सकते हैं इजीली, ठीक है। एवरेज वेलोसिटी निकालने के लिए क्वेश्चन आ सकता है, बहुत बेसिक, ऐसा नहीं है देखिए इजी क्वेश्चंस नहीं आते, इजी क्वेश्चंस भी आते हैं दोस्तों, ऐसी बात नहीं है कि आप लोग खाली टफ टफ क्वेश्चंस के पीछे पड़े रहें, है ना। हमें वही सेलेक्ट करने हैं। पेपर के अंदर क्या होता है कि difficult question, average question, easy question, तीनों तरह के क्वेश्चंस होते हैं, बस आपको फाइंड आउट करना होता है क्योंकि टाइम आपके पास कम है। इसीलिए मैं बोलता हूँ कि जो आपको लगे एक बारी में क्वेश्चन हो जाएगा उसे करो, अदरवाइज़ दिमाग मारने की ज़रूरत नहीं है, टाइम नहीं है आपके पास। एग्जाम्पल 8.3 देख के जाइएगा।
एट पॉइंट टू, इसी तरीके का क्वेश्चन एक बार अपने हाथ से सॉल्व कर लीजिएगा दोस्तों, है ना। बहुत आसान है, बहुत इजी है, ठीक है। लास्ट ईयर की मैं बात करूँ तो सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछे गए हैं दोस्तों वो पूछे गए हैं आपके ऑप्टिक्स से। तो अभी वहाँ से भी क्वेश्चन बताऊँगा दोस्तों, ये आप देख लीजिए, ठीक है। यहाँ आप ऐसे क्वेश्चन पूछेंगे। अच्छा, ग्राफ ज़रूर कर लीजिएगा। ग्राफ कौन कौन से, जो आपके मोशन वाले ग्राफ हैं, है ना, तीनों चारों ग्राफ जितने भी हैं आप कर लीजिएगा। एक तरफ एस एक तरफ टी, है ना। तो वेलोसिटी, इसका स्लोप जो है वो वेलोसिटी देता है, ठीक है। ऐसे ही वी एन टी ग्राफ का, ठीक है, जो एरिया होता है वो डिस्प्लेसमेंट, है ना, देता है। ये सब बेसिक चीज़ें ज़रूर याद रखिएगा दोस्तों, है ना। ऐसे ही आप लोग, हाँ देखिए ग्राफिकल मोशन है। ग्राफिकल मोशन में यहाँ पे आपको इक्वेशन तो प्रूव कराई नहीं जाएंगी, जैसे अपन लोग नाइन टेंथ में करते थे वो सब नहीं कराया जाएगा। आप लोगों को पता होना चाहिए कि भाई जो ग्राफ है, है ना, उससे रिजल्ट कैसे निकालते हैं। बेसिकली ग्राफ का एरिया, ग्राफ का स्लोप क्या क्या आपको देता है, ठीक है, कौन सा ग्राफ क्या आपको देगा, वो ज़रूर आप ध्यान रखिएगा। इससे बेसिक क्वेश्चन आए हुए हैं दोस्तों, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाली चीज़, इसमें से यही आएगा दोस्तों बस, है ना। केवल ग्राफ देख लीजिएगा और बाकी इसके अलावा आप लॉज ऑफ मोशन में जो तीनों आपके लॉज हैं मोशन के, है ना, वो ध्यान रखिएगा। एंड बाकी जो मैकेनिक्स है दोस्तों, जैसे ये क्वेश्चन हो गया, कार एक्सेलरेट कर रही है वेलोसिटी से, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से, ठीक है, पाँच सेकंड में उसका एक्सेलरेशन बताइए। तो ये बहुत बेसिक बेसिक क्वेश्चन है, ये आप चुटकियों में निकाल सकते हैं। इसके लिए आपको वहाँ पर पेन उठाने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए दोस्तों, ये ओरली कर देने चाहिए आपको, ठीक है दोस्तों, ठीक है। और बाकी तो ये तीनों जो इक्वेशंस हैं मोशन की वो तो आपको याद रखनी रखनी है। तो ये तो बेसिकली मोशन वाला चैप्टर हो गया दोस्तों। अगला जो चैप्टर है ये force and laws of motion है दोस्तों। इसमें देख लेते हैं क्या करना है आपको। सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों mathematical formulation of second law, है ना, यूनिवर्सल लॉ, जिससे पहले और तीसरे लॉ जो है क्या डराइव किए जा सकते हैं, ज़रूर याद रखेंगे, है ना, चेंज इन मोमेंटम, ठीक है, ठीक है। इसमें इम्पल्स वगैरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसी की दूसरी फॉर्म है ना, काइनेटिक एनर्जी के साथ में भी ये कई बार पूछ लिया जाता है, kinetic energy is equals to P square, है ना, टू एम वाला, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग इसको कर लेंगे दोस्तों, है ना। बाकी फोर्स इज इक्वल्स टू, है ना, मास अपॉन एक्सेलरेशन, इस पर भी क्वेश्चन आए हुए हैं। मैंने जब आपको सॉल्व कराया था प्रीवियस ईयर का, तो इस पर क्वेश्चन आए हुए हैं दोस्तों, है ना। एक रॉकेट रिपल्शन वाले क्वेश्चन दोस्तों कर लीजिएगा, ठीक है, रॉकेट रिपल्शन वाले क्वेश्चन ज़रूर कर लीजिएगा। एक देखिए क्लासिक स्टैंडर्ड क्वेश्चन, ये देखो आएगा सब एनसीईआरटी से ही दोस्तों, है ना, घबराइएगा नहीं, आएगा सब एनसीईआरटी से। आप एनसीईआरटी अगर ठीक से करके गए हैं तो आपके नंबर जरूर आएंगे, सौ परसेंट, इस बात की गारंटी ले सकता हूँ। ये देखिए नाइन पॉइंट फाइव देखिए, है ना। तो इस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं आपको। एक बार कर जाइएगा मोशन से रिलेटेड क्वेश्चन, मैकेनिक्स पूरी कर जाइएगा नाइन टेन, मैं कह ही नहीं रहा आपसे कि इलेवेंथ और ट्वेल्थ की छुओ आप कुछ भी, आप केवल और केवल नाइन्थ की मैकेनिक्स कर जाइएगा, बहुत है, मोर देन सफिशिएंट है।
आपको ये भी पता होगा रिकॉइलिंग ऑफ गन, ठीक है, रिकॉइल ऑफ गन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, रिकॉइल ऑफ गन और एक जो जेट प्रपोल्शन है, है ना, रॉकेट वाला जो है, दोनों का लगभग कॉन्सेप्ट सेम ही है, है ना, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, तो वहाँ से पूछे जाते हैं क्वेश्चन। पूरी पूरी उम्मीद है दोस्तों एक आपको क्वेश्चन मिल जाएगा गन से, है ना। देखिए नंबर ऑफ बुलेट्स पूछी गई थी लास्ट टाइम, ठीक है, एक क्वेश्चन पेपर में, ठीक है। तो दोनों ही चैप्टर है ना, laws of motion and force, ठीक है, दोनों जो है यहाँ से क्वेश्चंस इसी तरह के पूछे जाते हैं। ज़्यादा लंबी कैलकुलेशन नहीं होगी, कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस होंगे, वो आपको करने हैं दोस्तों। देखिए अगला चैप्टर है दोस्तों chapter 11 work and energy, ninth class का ही। तो एक तो दोस्तों इसमें से बेसिक ये वर्क डन वाला आता ही है दोस्तों, है ना, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, ये इस पर तो बेसिक न्यूमेरिकल बनते हैं। इसमें वर्क एनर्जी थ्योरम है एक दोस्तों, है ना, कि वर्क को एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है, एनर्जी को वर्क में, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, उससे बहुत सारी प्रॉब्लम्स सॉल्व हो जाती हैं, वो भी बहुत शॉर्ट ट्रिक से, ठीक है दोस्तों। एक तो वो ज़रूर आप कर लीजिएगा अच्छे से वर्क एनर्जी थ्योरम, है ना, उसका कॉन्सेप्ट मेनली, है ना। जैसे आ, कई बार पूछ लिया जाता है कि भाई एक जो पर्टिकुलर चीज़ है जो रेस्ट में है उसे फेंका गया, ठीक है, इस और लास्ट में फाइनल वेलोसिटी उसकी ये हो गई, ठीक है, तो इसमें वर्क डन निकालिए। तो ये सारे क्वेश्चंस जो हैं बहुत आ, मतलब इंपॉर्टेंट हैं। मैकेनिक्स से जितने भी क्वेश्चंस आपके बनेंगे सारे इंपॉर्टेंट बनेंगे। अगर देखा जाए तो motion, force and laws of motion और ये वर्क एनर्जी, ये आपस में बहुत कनेक्टेड चैप्टर हैं सारे के सारे, है ना दोस्तों। अगर आप इनका एप्लीकेशन समझ गए एक दूसरे के अंदर तो कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। बेसिकली अभी तक आपने अगर कुछ नहीं किया, फिजिक्स से डर लगता है, तो आप खाली एन सी ई आर टी के जो मैं आपको बता रहा हूँ ये करके चले जाइए, ठीक है। आप बीस अगर क्वेश्चन आते हैं तो उसमें से मैक्सिमम ट्वेल्व क्वेश्चन तो आप सॉल्व इजीली कर ही देंगे, इतना तो हंड्रेड परसेंट श्योर है। ऐसे ही देखिए वर्क डन यहाँ पर निकालने के लिए बोला गया है, ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। एक पॉटर है जिसने लिफ्ट किया हुआ है लगेज पंद्रह के जी का, ठीक है, और वो इतना अबव है ग्राउंड से, कैलकुलेट करिए वर्क कितना होगा, है ना। तो इस तरीके से निकालते हैं। आपको ये भी पता होना चाहिए कि आपको, ठीक है, जैसे यहाँ फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट हमने दिखाया तो फोर्स जो है वो खाली एम ए ही नहीं होती, एम जी है ना, नीचे फोर्स लगे तो एम जी लेंगे यहाँ पे। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपको, ये तो आपने बेसिक देखिए ये एक दिन में नहीं आएंगे, जो आप लोगों का बेसिक फिजिक्स है जितना आपने पढ़ा हुआ है, जैसी प्रैक्टिस आपने अब तक की हुई है उसी हिसाब से आप क्वेश्चन करेंगे। ये तो बस मैं केवल आपको ये बता रहा हूँ कि इन चीज़ों को आप एक बार लास्ट मोमेंट पे देख जाइए, ठीक है, बस इतना बता रहा हूँ। ये नहीं कि ये तो आप लास्ट मोमेंट पर तो कुछ नहीं कर सकते, अगर आप करने बैठेंगे कॉन्सेप्ट आप समझेंगे एक दिन पहले तो, तो फिर <laughs> रायता हो जाना है, फिर तो मत ही पड़ी है, ठीक है।
बेसिकली समझाने की कोशिश ये कर रहा हूँ आप लोगों को कि आप लोग केवल और केवल फॉर्मूले वगैरह अपने देख करके चले जाइए, एक बार अपने न्यूमेरिकल्स देख के चले जाइए, है ना। और जैसे ये क्वेश्चन है, देखिए वर्क डन पूछा हुआ है, अगर कार की वेलोसिटी इतने से इतने इंक्रीज हो रही है और मास दे रखा है, तो आपको कैसे वहाँ पे कॉन्सेप्ट अप्लाई करना है, ठीक है, किस तरीके से आपको वर्क निकालना है। पहले आप एनर्जी का फॉर्मूला लगाएंगे, फिर एनर्जी में चेंज निकालेंगे, उसके बाद वो वर्क के बराबर आ जाएगा, है ना। तो इस तरीके से देखिए यहाँ इनिशियल काइनेटिक एनर्जी निकाली हुई है, फाइनल काइनेटिक, और वर्क क्या होता है, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। तो ये बेसिक बेसिक चीज़ें आप ध्यान रखेंगे, वर्क एनर्जी में क्या रिलेशन है, ठीक है। इसीलिए मैं आपसे कह रहा था वर्क एनर्जी थ्योरम आपको अच्छे से आनी चाहिए। बाकी फ्री फॉल के कॉन्सेप्ट पूछ लिए जाते हैं। यहाँ पे देखिए एक ऑब्जेक्ट है, वो इतने हाइट पे है, पोटेंशियल एनर्जी इतनी दे रखी है आपकी, हाइट भी दे रखी है आपको, है ना, मास भी दे रखा है, तो आप इजीली क्या निकाल सकते हैं, आपको क्या निकालना है, फाइंड द हाइट, हाइट निकालनी है, सॉरी हाइट दे नहीं रखी है, हाइट निकालनी है आपको, पोटेंशियल एनर्जी दे रखी है आपको, जी दे रखा है, है ना। तो आपको पता होना चाहिए एम जी एच ही लगना है, आपको जी की वैल्यू पता है, एम दे रखा है, है ना, और आपको एनर्जी भी दे रखी है। इस तरीके से इजी क्वेश्चन ही आएंगे, कोई डिफिकल्ट क्वेश्चंस ऐसे नहीं आएंगे कि आपको पूरे पेज भर देंगे कैलकुलेशन, इतना टाइम ही नहीं है ना अपने पास। अब वहीं जब आप वर्क एनर्जी पढ़ते हो तो पावर का कॉन्सेप्ट भी कर लो कि पावर क्या होता है, ठीक है, वर्क डन बाय टाइम, है ना, जितने टाइम में जितने वर्क किया गया जिस यूनिट टाइम में उसे पावर कहते हैं, तो उस हिसाब से आप यहाँ के न्यूमेरिकल्स भी इजीली सॉल्व कर सकते हो, है ना। तो ये सारी चीज़ें इंटरकनेक्टेड हैं दोस्तों। कॉमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी की मैं बात करूँ तो यहाँ से कई बार किलोवाट आवर में क्वेश्चन पूछ लेता है, एक बार देख जाना इसको भी, ठीक है। तो यहाँ पे बस आपको इतना पढ़ना है चैप्टर में। अब मैकेनिक्स ओवर हो गए दोस्तों, अब इसमें साउंड वाला चैप्टर है। साउंड में से ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे, रेयरली पूछे जाते हैं। डेसिबल इसकी यूनिट होती है साउंड को नापने की, जो मेजरमेंट की यूनिट है वो डेसिबल है, डीबी से उसको डिनोट करते हैं। इसमें ढूंढते हैं क्या पूछा, हाँ एक लॉन्गिट्यूडनल है ना वेव और ट्रांसफर वेव में डिफरेंस जरूर पढ़ के जाइएगा। मैंने क्या बताया, लॉन्गिट्यूडनल वेव और ट्रांसवर्स वेव में डिफरेंसेस पढ़ के जाइएगा, है ना, इंपॉर्टेंट है दोस्तों वो। बाकी इसमें से जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो पूछे जाते हैं वेवलेंथ और स्पीड में जो आपका रिलेशन है। एक तो वेवलेंथ स्पीड, ठीक है, फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ में एक पूछा जाता है, ये रिलेशन ज़रूर याद रखिएगा। यहाँ से क्वेश्चन आते हैं दोस्तों, बहुत पूछे जाते हैं यहाँ से। एक क्वेश्चन इको का भी आ सकता है, एक बार इको का भी देख जाइएगा, क्योंकि यहाँ पे क्या है डिस्टेंस डबल हो जाती है, टकरा के आती है ना वापस से स्पीड, तो एक बार इसको देख जाइएगा।
ये देखिए यहाँ गिवन है, है ना, एग्जाम्पल 12.3 देखिए आप, यहाँ दे रखा है आपको, ठीक है, ये देख लीजिएगा एक बार। देखिए एक बार ये क्वेश्चन आ गया, देखिए डायग्राम में दिया, अल्ट्रासाउंड यूज़ की जाती है to emit by a bat to reflect back and prey. पूछा गया था कि बैट कौन सा जो कह सकते हैं साउंड यूज़ करती है, अल्ट्रासाउंड, है ना, या कौन सी जो वेवलेंथ की वो यूज़ करती है, तो वो अल्ट्रासाउंड है, है ना। उनमें ऑप्शन दिए होते हैं इंफ्रासोनिक वेव्स, है ना, किस तरह की वेव्स हैं, अल्ट्रासाउंड है, इंफ्रासोनिक, ठीक है, ऑडिबल दे रखी थी, अल्ट्रासाउंड दे रखा था, तो अल्ट्रासाउंड यूज़ करती है दोस्तों। ये क्वेश्चन भी आ रखा है। तो दोस्तों नाइन्थ का तो ये ओवर हो गया टॉपिक, टेंथ का देख लेते हैं। टेंथ में दो, देखो मैंने कल बता दिया, ये आपको बता दिया, बता दिया, बता दिया, बता दिया, बता दिया, ठीक है। लाइफ प्रोसेस मैं पूरा करा चुका हूँ दोस्तों, डाइजेशन से रिलेटेड, रेस्पिरेशन से रिलेटेड क्वेश्चन करा दिया आपको, है ना, एक्सक्रीशन से रिलेटेड क्वेश्चंस करा दिए हैं आपको। ये तो यार मैं करा चुका हूँ, एक बार देख लेना वीडियोस में। कंट्रोल कोऑर्डिनेशन में बताया हार्मोन्स के ऊपर क्वेश्चन आएगा hundred percent. How do organism reproduce, reproduction से भी क्वेश्चन आएंगे, ये अभी दोस्तों रहता है, सॉरी फॉर that, ठीक है। लेकिन एमसीक्यू मैंने सॉल्व करा रखे हैं प्रीवियस ईयर के, उसमें कुछ कराए हैं रिप्रोडक्शन से रिलेटेड। हेड एवोल्यूशन में आप लोग क्या मैंने बताया था, रेशियो याद रखिएगा दोस्तों, रेशियो याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर चैप्टर टेन से है बेसिकली, है ना, लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन। देखो सबसे ज़्यादा मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे जाते हैं इससे, मेरे से तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा क्वेश्चन लाइट से पूछे गए थे, ठीक है। इसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी से सबसे ज़्यादा मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये दो चैप्टर ऐसे हैं जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो, तो किसी हाल में नहीं छोड़ने ये तो एनसीईआरटी से पढ़ लेना अगर नहीं पढ़े हैं तो, ये किसी हाल में नहीं छोड़ने। 160 और ये 199 पेज पे है। चलिए पहले देख लेते हैं लाइट वाला चैप्टर। तो पक्के से एक क्वेश्चन तो आपका यहाँ से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे आने वाला है, है ना। नाइन्टी परसेंट चांसेस हैं कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे एक क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा, ठीक है, इस चैप्टर में से। बाकी इसमें समझाने जैसे यार कुछ नहीं है। एक तो लेंस फार्मूला कर लेना, लेंस फार्मूला, ठीक है, वो one by F, one by V minus one by U, और इसी में मिरर फार्मूला उसमें प्लस हो जाता है, ठीक है, one by V plus one by U. भैया ये आने ही आने हैं। और क्या, एक मैग्नीफिकेशन का फार्मूला है ना, मैग्नीफिकेशन का फार्मूला क्या दो होते हैं, एक तो इमेज की हाइट अपॉन ऑब्जेक्ट की हाइट, है ना, ऑब्जेक्ट की हाइट और इमेज की हाइट, ये वाला है एक तो मैग्नीफिकेशन का। एक है दोस्तों जब आप मिरर के लिए यूज़ करते हैं माइनस we by you, ठीक है, और लेंस के लिए यूज़ करते हैं एम we by you, ठीक है। ये यार रिलेशन है किसमें, ठीक है, ऑब्जेक्ट और इमेज डिस्टेंस के साथ में मैग्नीफिकेशन की। ये फार्मूला कई बार काम में आ जाता है, पिछली बार दो से तीन क्वेश्चन केवल इसी फार्मूले पे बेस्ड थे, है ना, सेम पेपर के अंदर। तो यार ये ज़रूर कर लेना, ठीक है, ये प्रैक्टिस ज़रूर होनी चाहिए। कहाँ नेगेटिव साइन लेना है, फोकल लेंथ कहाँ पॉजिटिव लेनी है, भैया ये ज़रूर ध्यान से कर लीजिएगा, ठीक है।
लास्ट मोमेंट पे ये ज़रूर देख के चले जाइएगा, ये मेरे आपसे रिक्वेस्ट है, अदरवाइज़ क्वेश्चंस गलत हो सकते हैं दोस्तों, ठीक है। एक ये टेबल दी हुई है तो ज़्यादा तो ऐसे नहीं पूछा जाएगा, एक बार ये टेबल देख के ज़रूर चले जाइएगा, है ना, देख के चले जाइएगा वाली टेबल दोस्तों। एक सेम टेबल ये किसके लिए है, कॉनकेव मिरर के लिए है, और एक सेम टेबल जो है वो कॉन्वेक्स मिरर के लिए भी होगी, ऐसे ही कॉनकेव लेंस और कॉनकेव कॉन्वेक्स लेंस के लिए भी होगी। तो भैया एक तो ये वाला जो सी वाला कॉन्सेप्ट है ये सब में सेम है, जब इमेज सी पे होगी सेम साइज़ की, कई बार डायरेक्ट ही क्वेश्चन आ जाता है कि बताइए इमेज सी पर रखी हुई है या सेंटर ऑफ कर्वेचर पर रखी हुई है, बताइए इमेज की हाइट क्या होगी, रियल बनेगी, वर्चुअल बनेगी, इन्वर्टेड। तो भैया देख लेना रियल इन्वर्टेड सेम साइज़ की बनती है, सी पे ही बनती है। तो ये कुछ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, है ना, जो पूछे जाते हैं। स्पेशल और क्या है इसमें, वर्चुअल। देखिए वर्चुअल कब बनेगी, जब पी और एफ के बीच में होगी, है ना, पोल और एफ के बीच में होगी, मिरर के पीछे बनेगी। एक ये इंपॉर्टेंट केस बनता है, एक ये इंपॉर्टेंट केस बनता है, एक इन्फिनिटी वाला ध्यान। बस ये थोड़ी थोड़ी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, एक बार ज़रूर देख के चले जाइएगा। ये ये देखिए जिसकी मैं बात कर रहा था आपसे, यहाँ नेचर और position related for convex mirror, ठीक है, कॉनकेव के लिए थी, कॉन्वेक्स के लिए है, तो इन्फिनिटी पे होगा तो वर्चुअल, इसमें वर्चुअल और इरेक्ट ही बनती है, ऐसा ध्यान रख के जाना आप, है ना। बाकी देखिए बेटा ये कुछ न्यूमेरिकल्स हैं, यहाँ पे देखिए आप ये मिरर फॉर्मूला लगा रखा है, आर जो होता है टू एफ के बराबर होता है। ये बेसिक बेसिक चीज़ें आप याद याद रखे जाएंगे। आप, मुझे उम्मीद है कि ये सब आपको पता होगा ऑलरेडी दोस्तों, है ना। आ, फिर भी किसी को कन्फ्यूज़न है देख लेना ये वाली चीज़ें। उसके भाई रिफ्लेक्शन के लॉस तो नहीं, लेकिन रिफ्रैक्शन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक ये जो स्नेल लॉ है इसे देख लीजिएगा एक बार, ठीक है। और जो फेवरेट टॉपिक है Dsssb का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक है, ज़रूर देख लीजिएगा भाई किसके रेस्पेक्ट में कैसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है, क्या फार्मूला लगाना है, देख लेना, ठीक है। जैसे मान लीजिए एयर के रेस्पेक्ट में वाटर का है, ठीक है, तो एयर नीचे लिखते हैं वाटर ऊपर, ठीक है, तो कैसे लिखेंगे म्यू डब्लू म्यू ए, तो इस तरीके से यहाँ पे आपको निकालना आना चाहिए दोस्तों, है ना। इम्पॉर्टेंट है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से ज़रूर क्वेश्चन आते हैं। बाकी ये एक टेबल है जिसमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दे रखी है कुछ चीज़ों की, आपको याद करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, दिए जाएंगे आपको। ऐसे यहाँ पर देखिए आप नेचर पोजीशन रिलेटिव साइज जो है इमेज के यहाँ पर बना रखे हैं, जो हमने पहले देखे थे वो मिरर के लिए थे, ये लेंस है, ठीक है, ये कॉन्वेक्स लेंस के लिए है कि भाई कौन सी इमेज कैसे बनेगी, ठीक है। यहाँ पर क्या है, दो फोकस हो जाते हैं एफ वन एफ टू, ठीक, तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे। इसके लिए एक ये वाली टेबल देख जाएंगे, और ऐसे ही आपकी जो है कॉन्वेक्स कॉनकेव लेंस के लिए होगी, ठीक है, ये भी ध्यान रखेंगे। अच्छा ये भी ध्यान रखेंगे कि गाड़ियों में कौन सा शीशा लगता है, ये क्वेश्चन बहुत फेवरेट है, ऑटोमोबाइल्स में कौन सा शीशा लगा हुआ होता है, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। बाकी दोस्तों ये न्यूमेरिकल्स हैं ही, ठीक है, आप कर लेना इनको। जैसे ये दे रखा है एग्जाम्पल 10.3, ठीक है, इस तरीके के क्वेश्चन काफ़ी आ रखे हैं, पिछली बार तो आए थे। और लास्ट में दोस्तों एक पावर और देख जाना, ठीक है, पावर ऑफ द लेंस, है ना। अभी आई वाला चैप्टर आएगा नेक्स्ट, उसमें मैं बताऊंगा मायोपिया और हाइपरमेट्रोपिया पे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अभी करेंगे उसको भी। ये देखिए दोस्तों, human eye and the colourful world, इसमें से आपको आई वाई का डायग्राम कुछ नहीं देखना है, तो Biology में भले क्वेश्चन आ जाए इससे। आपको क्या देखना है, देखो ये डिफेक्ट, ठीक है, ये आएंगे, मायोपिया, ठीक है, क्या होता है, इसी को नियर साइटेडनेस या शॉर्ट साइटेडनेस के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसमें कैसा लेंस यूज़ किया जाता है इसको करेक्ट करने के लिए, ये पूछा जाएगा। हाइपरमेट्रोपिया क्या होता है, कैसा लेंस यूज़ किया जाता है, इसे फार साइटेडनेस के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये हैं बेसिक क्वेश्चंस, ये पूछे जाते हैं दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक। प्रेसबायोपिया, ठीक है, किस तरीके का रहता है। एक और इसमें एस्टिग्मेटिज्म भी था, अब पता नहीं शायद हटा दिया है क्या, हाँ हटा दिया एस्टिग्मेटिज्म, जिसमें हम सिलेंड्रिकल लेंस यूज़ करते हैं जिसको करेक्ट करने के लिए, है ना, एस्टिग्मेटिज्म, वो ध्यान रखना। बाकी इसमें ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। आप लोगों को अगर पूछा जाएगा तो इस चैप्टर से केवल डिफेक्ट पूछे जा सकते हैं। और बाकी आ, मैं बता रहा हूँ कि इसमें जनरल क्या है कि जैसे रेनबो का फॉर्मेशन है वो किस बेसिस पे है, उसका क्या कॉन्सेप्ट है, ट्विंकलिंग ऑफ स्टार है, ठीक है, इसका क्या कॉज है, ठीक। ऐसे ही advance sunrise and sunset delay, इसका क्या कॉज है, एक एक बार देख के चली जाएगा। स्काई का जो कलर है वो ब्लू क्यों है, ठीक है, स्कैटरिंग ऑफ लाइट क्या है, टिंडल इफेक्ट, ठीक है। और देखिए यहाँ दे रखा है क्लियर स्काई ब्लू जो है, तो colour of sun at sunrise और सनसेट ये क्यों है, क्योंकि रेड होता है, क्यों वेवलेंथ सबसे ज़्यादा है, ठीक है। तो ये बेसिक बेसिक क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, ये आपको इसके हेडेक लेने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना इसमें करना है, आप डिफेक्ट ज़रूर कर लीजिएगा। और मिनिमम जो विज़न 25 सेंटीमीटर है, लीस्ट डिस्टेंस ऑफ विज़न जो है। अब आ जाता है दोस्तों सबसे फेवरेट टॉपिक जो है इलेक्ट्रिसिटी। DSS में बहुत क्वेश्चन इलेक्ट्रिसिटी से पूछे जाते हैं दोस्तों, ठीक है, मेनली सर्किट के ऊपर पूछे जाते हैं, ठीक है, करंट वगैरह के ऊपर पूछे जाते हैं, पैरेलल सीरीज़ के ऊपर पूछे जाते हैं। तो यार ये तो पूरा ही चैप्टर इंपॉर्टेंट है, इसमें मैं आपको क्या बताऊं कि क्या करना है क्या नहीं, ये पूरा ही चैप्टर इंपॉर्टेंट है, इस चैप्टर को आप छोड़ नहीं सकते, है ना। क्यू आई टी पे भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसके अलावा आपको आई निकालने के लिए भी पूछे गए हैं, करंट के ऊपर कई क्वेश्चन आए हैं, वोल्टेज के ऊपर क्वेश्चन आए हैं, मेनली सर्किट सॉल्व कराने के लिए काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं सीरीज़ और पैरेलल, उसी में पूछा जाता है कि पर्टिकुलर आर्म में कितना करंट है कितना वोल्टेज है। अभी मैं आपको एक क्वेश्चन दिखाता हूँ, जैसे जैसे मान के चलिए ये है, ठीक है, सीरीज़ में देखिए ऊपर वाले सर्किट में सीरीज़ में लगे हुए हैं R one R two R three, है ना, और नीचे पैरेलल में लगे हुए हैं। अब क्या होगा कि यहाँ पे आपको बता दिया जाएगा कि भाई बीस वोल्ट की बैटरी है, ठीक है, आपको बता दिया जाएगा कि भाई इसका आर वन की वैल्यू, are to की वैल्यू, आर थ्री की वैल्यू, है ना। सपोज़ करिए सबकी वैल्यू इन्होंने जो है आपको बता दी कि भाई सबकी जो वैल्यू है वो फाइव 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 है, है ना। ये अगर फाइव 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 है तो, तो इक्वल करंट जाएगा। अगर इसमें वेरिएशन है, कोई चार का है, कोई पाँच का है, कोई छः का है, तो फिर अलग-अलग इनके अंदर करंट जाएगा, है ना। फिर इसमें पूछ लिया जाएगा आपसे आर वन में बताइए कितना करंट होगा केवल एक आर्म में, या are to में कितना करंट होगा, या आर थ्री में कितना होगा, है ना। तो इस तरीके के क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं दोस्तों, है ना। तो इस तरीके के क्वेश्चंस की अगर आप प्रैक्टिस कर लेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बाकी दोस्तों ये पूरा ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इसमें मैं आपको बता दूं, जैसे एक बार ये वाला क्वेश्चन करके देख लीजिएगा, कौन सा है ये क्वेश्चन, ट्वेल्व पॉइंट नाइन है, ठीक है, ये करके देख लीजिएगा, थोड़ी सी आपकी जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाएंगे। इसके अलावा एक्सरसाइज में भी कुछ क्वेश्चंस मैंने देखे थे, कुछ ठीक दे रखे हैं। ये जो इंटेक्स्ट क्वेश्चन है इन्हें करके देख लीजिएगा, ठीक है, अच्छे क्वेश्चंस गिवन है, कर सकते हैं, ठीक। Heating effect of the current पे भी क्वेश्चन आए हुए हैं। मैं बता रहा हूँ ना आपको, इसमें से आप कुछ नहीं छोड़ सकते दोस्तों, सब कुछ ही इंपॉर्टेंट है, है ना। ये P is equals to V I, तो पावर इनपुट वी आई के बराबर भी है, आई स्क्वायर आर के बराबर भी है, ठीक है। तो ये भी फॉर्मूला आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, we square upon are के बराबर भी है। तो ये तो आपको कॉन्सेप्ट वहाँ पर देखकर लगाने पड़ेंगे कि इसमें क्या है। I square R T Ohm's law apply करने पे ये भी है, ठीक है। एक बार ये क्वेश्चन करके देखेंगे तो भी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक। तो कहने का मतलब ये है कि यार इस चैप्टर में ऐसा कुछ भी नहीं है जो मैं आपसे कहूँ कि भाई इंपॉर्टेंट नहीं है। इस चैप्टर में सब कुछ ही इंपॉर्टेंट है, कुछ भी आ सकता है, है ना। और कॉमर्शियल वाले क्वेश्चन भी नहीं छोड़ सकते इसमें तो आप। जैसे अगर ये दे रखा है क्वेश्चन ट्वेल्व पॉइंट थर्टीन कि भाई एक इलेक्ट्रिक रेफ्रिजरेटर है, चार सौ वाट पे ऑपरेट हो रहा है, आठ दिन पर डे चल रहा है वो, ये इसकी कॉमर्शियल यूनिट है कि भाई रुपये तीन पर किलो वाट आवर, ठीक है, थर्टी डेज़ के लिए बताइए उसमें कितना खर्चा क्या आएगा। तो ये सब इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। अब चैप्टर है chapter thirteen magnetic effect of the current. दोस्तों इसमें काफ़ी बच्चे परेशान होते हैं कि सर इसमें से क्या करना है क्या नहीं करना। भैया इसमें आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। एक तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन की प्रॉपर्टीज़ ध्यान रखना, ठीक है। मेनली क्या वो जो है एक पॉइंट पे एक ही टेंजेंट बनता है, क्रॉस कभी करती नहीं है, सर्कुलर होती हैं, लूप में होती हैं, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना है। पोल्स पर जाकर के वो जो है वो थोड़ी सी क्या हो जाती हैं, स्ट्रेंथ मतलब थोड़ी सी घनी हो जाती हैं, बाद बाकी जगह थोड़ी सी बिखरी हुई रहती हैं, ठीक है।
हाँ, एक बार मैग्नेटिक के बिल्कुल सेंटर में जाएंगे तो वहाँ पे आपको जीरो मैग्नेटिक फील्ड मिलेगा। करंट के डायरेक्शन को बताने के लिए जो राइट हैंड थंब रूल है ये ध्यान रखेंगे, है ना। तो ये तो दोस्तों इसमें आपको, ठीक है, ये ध्यान रखना है प्रॉपर्टीज़ लाइंस की, और जो रूल्स हैं left hand thumb rule, Fleming का लेफ्ट हैंड रूल है, राइट हैंड थंब रूल, ये ध्यान रखना है। देखिए ये है ना फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल, ये भी ध्यान रखना है आपको कि भाई आपकी जो फोर फिंगर है वो फील्ड बता रही है, जो आपकी मिडिल फिंगर है वो करंट बता रही है, थंब आपका मोशन बता रहा है। इलेक्ट्रिक मोटर वगैरह के ऊपर शायद ही क्वेश्चन आए, फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल कब लगना है, लेफ्ट हैंड रूल कब लगना है, ये आपको पता होना चाहिए दोस्तों। और जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसमें से दोस्तों पूछे जाते हैं डोमेस्टिक सर्किट में से भाई कि वही फ्यूज़ वायर किस लिए होता है, फ्यूज़ वायर का क्या क्या होता है, और प्लस फ्यूज़ वायर किस मटेरियल का बना होता है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में बताएं फ्यूज़ वायर किस मटेरियल का बना होता है। और बाकी आप लोग जैसे ये है क्वेश्चन है ना, फ्यूज़ वायर का काम क्या है ये तो है ही, साथ में अर्थिंग का कॉन्सेप्ट भी कई बार पूछा जाता है, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। बताइएगा कमेंट में, अर्थिंग बताइए मुझे, और फ्यूज़ वायर कौन से मटेरियल का बनाया हुआ है ये बताइए। और साथ में बता सकते हैं कि हीटिंग वायर किसका होता है, यानी हीटर में जो वायर लगता है वो कौन से मटेरियल का बना होता है, ठीक है, ये भी बताइए। अच्छे अच्छे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने आपसे पूछे, बताइए, क्वेश्चन डायरेक्ट आ सकता है कोई भी इसमें से। चलिए सोर्सेज ऑफ एनर्जी ये लास्ट है, ठीक है, टेंथ क्लास का लास्ट टॉपिक। तो भाई यहाँ से जनरल क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है, जो मैं बता देता हूँ आपको, कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी पे, नॉन कन्वेंशनल पे, ठीक है, इन पे आएंगे। रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल भी बोल सकते हैं, ये ज़रूर देख लीजिएगा दोस्तों। इसमें पूछा जाता है जो नॉन कन्वेंशनल है दोस्तों, है ना, वो रिन्यूएबल है, और जो कन्वेंशनल है वो नॉन रिन्यूएबल है। इतनी चीज़ ध्यान रखिएगा। फॉसिल फ्यूल वगैरह के बारे में है इसमें, इसे तभी करिएगा इस चैप्टर को जब आप इलेक्ट्रिसिटी और ऑप्टिक्स यानी कि लाइट वाला chapter, light refraction and reflection दोनों ख़त्म कर लें और इलेक्ट्रिसिटी अच्छे से कर लें, तभी आप कर सकते हैं, ठीक है। थर्मल पावर प्लांट किस बेस पे काम करते हैं, हाइड्रो पावर प्लांट किस बेस पे काम करते हैं, तो हाइड्रो पावर प्लांट देख लीजिएगा। इसके अलावा बायोमास एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। मैं उनके बारे में बात कर रहा हूँ भैया जो ख़त्म कर चुके हैं लाइट और मैग्नेटिज्म वगैरह और ये सब, ठीक है। हाँ, एक बार और ध्यान रखिएगा, गोबर गैस, इसमें पूछ लिया जाता है कि कौन कौन सी गैसेस का मिक्सचर है गोबर गैस, बिल्कुल ध्यान रखिएगा। गोबर गैस, प्रोड्यूसर गैस है ना, प्रोड्यूसर गैस अभी गूगल कर लीजिएगा भैया आप, गोबर गैस है, प्रोड्यूसर गैस है, सिंथेटिक गैस है, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा ये कौन कौन सी गैसेस हैं, क्या क्या इनके मतलब इसमें क्या क्या कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, ठीक है। गोबर गैस के क्या क्या कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, प्रोड्यूसर गैस क्या है, सिंथेटिक गैस क्या है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा।
बाकी सबसे इंपॉर्टेंट और मोस्ट प्रोबेबली जो पूछा जा सकता है इस चैप्टर में से दोस्तों वो है जियोथर्मल एनर्जी के बारे में, ठीक है। क्या है वो भी स्टेटमेंट की फॉर्म में ही पूछा जाएगा क्योंकि न्यूमेरिकल तो ऑब्वियसली नहीं आएंगे। न्यूक्लियर एनर्जी के बारे में पूछा जा सकता है, ठीक है। बाकी इस चैप्टर में ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों, ठीक है। हाँ, न्यूक्लियर फिशन के ऊपर यहाँ दे रखा है तो बता देता हूँ, वैसे इलेवेंथ क्लास का कॉन्सेप्ट है। प्रोटॉन निकलता है तो कैसे इक्वेशन बनती है, न्यूट्रॉन, है ना। ये न्यूक्लियर एनर्जी वाला जो कॉन्सेप्ट है, न्यूक्लियर एनर्जी पढ़ सकते हैं आप, बिल्कुल आ सकती है, वहाँ से इक्वेशन आ सकती है, एक पूरी एक इक्वेशन दे देंगी, दो इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, किसी में प्रोटॉन निकल रहा है या न्यूट्रॉन निकल रहा है, ठीक है, वो इंपॉर्टेंट है। न्यूक्लियर एनर्जी जो बम्बार्डिंग है ना न्यूट्रॉन्स की यूरेनियम के ऊपर, उससे रिलेटेड इक्वेशंस देख लीजिएगा एक बार। मैं क्या बोल रहा हूँ, बम्बार्डिंग जो है, ठीक है, यूरेनियम के ऊपर जब हम करते हैं न्यूट्रॉन्स की, ठीक है, वो उसमें क्या है, पूरा न्यूक्लियर रिएक्टर आपको पढ़ना पड़ेगा कि भाई जो उसमें कैडमियम की बनी हुई होती हैं, जो कूलिंग रॉड्स होती हैं, ठीक है, d two O graphite rod, है ना, उनका क्या फंक्शन है। तो एक बार न्यूक्लियर रिएक्टर आप पढ़ सकते हैं, मेरी अगर सलाह माने तो आप न्यूक्लियर रिएक्टर एक बार पढ़ सकते हैं, बस वहाँ से क्वेश्चन आ सकता है मोस्ट प्रोबेबली। और इसके अलावा इस चैप्टर में से कहीं से कुछ क्वेश्चन नहीं आएगा दोस्तों। बाकी दोस्तों ऑल द बेस्ट कल के लिए, exam के लिए आप लोगों को। और अगर मेरा बस केवल उद्देश्य ये था कि आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बता दूं, रिवाइज़ करा दूं एक बार, ठीक है, क्योंकि वीडियोस तो नहीं हो पाए केमिस्ट्री और फिज़िक्स के सिंगल हैंड होने की वजह से, क्योंकि मैं अकेला ही इस चैनल को रन कर रहा हूँ और कोई मेरे साथ में नहीं है अभी फ़िलहाल में। तो यार ये तो अभी नहीं हो पाया मेरे से, केवल Biology की क्लासेस ही आ पाई। लेकिन मेरी ये लास्ट कोशिश ये थी कि आप लोगों का कैसे भी करके अच्छा हो जाए, भला हो जाए। अब अगर मेरे दो वीडियोस बनाने पर दो क्वेश्चन भी आपके अच्छे से फंस जाते हैं और आप टिक कराते हैं तो मेरे लिए इससे बड़ी खुशी की बात नहीं होगी दोस्तों। सबका सिलेक्शन हो जाए यही मैं प्रे करता हूँ। आप लोग डरिए नहीं, घबराइए नहीं, अपने ऊपर पूरा कॉन्फिडेंस रखिए। जितनी तैयारी की है आपने, अगर सच्चे मेहनत की है, अच्छे मन से मेहनत की है आपने, ज़रूर आपका सिलेक्शन होगा दोस्तों। बाकी नेगेटिव मार्किंग है, ये चीज़ ध्यान रखेंगे दोस्तों, तो जिसमें आप श्योर हैं वो टिक लगाते जाएं, आराम से आपका सिलेक्शन हो जाएगा। मैंने फिर एक बार बता दूं, जो टिप्स वाला वीडियो है उसे लास्ट मोमेंट पे एक बार फिर देख के जाइएगा, वो चीज़ ध्यान रहनी चाहिए जो आपको मैंने टिप्स बताई हैं उन पे अगर अमल करेंगे तो काफ़ी बेनिफिट आप लोगों को हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो बाकी Biology वगैरह मैंने आपको करा ही दिया है। फिर भी जो मेरे दोस्त हैं कल जो exam देने जा रहे हैं उनके दिमाग में कोई भी डाउट है, ठीक है, वो क्लियर करने के लिए आप कमेंट में लिख सकते हैं। इसके अलावा आपको कुछ भी लेकर के नहीं जाना है, हाफ शर्ट पहन सकते हो आप, ठीक है, हाफ बाजू वाली, ठीक है, और स्लीपर पहन के जा सकते हैं, जूते वगैरह नहीं पहन के जा सकते, उतरवा लेंगे। हाथ में कलावा वगैरह नहीं बांध के जाएगा, पेन पेंसिल कुछ भी नहीं ले जाना, आपको सब प्रोवाइड किया जाएगा दोस्तों, है ना। एक बार अपना जो एडमिट कार्ड है उस पर भी इंस्ट्रक्शंस पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अच्छे मन से जाइए, नींद पूरी करिए, ठीक है, आपका exam अच्छा होगा। ऑल द बेस्ट दोस्तों।